इन दौर में हीरानगर पुलिस ने सूने घर में चोरी करने वाले तीन बदवासों को गिरफतार किया आरोपित चोरी के लिए ऐसे स्थानों को चुनते थे जहां CCTV कैमरे नहीं लगे होते थे लेकिन पुलिस ने चोरों को पकड़ा भी CCTV फोटेट से ही है चोरी के बाद उनका हुलिया भी कैमरे में आ गया था पुलिस ने सोने चान्दी के जेवर, आर्टिफिशिल जूलरी और अन्य सामान भी बरामत कर लिया है टी आई सतीस पटेल के मुताबिक गिरफतार आरोपितों के नाम दीपक, निवासी बाणगंगा, आसिस धन्नालाल निवासी स्कीम नमबर 78 और एक नाबालिक को भी गिरफतार किया है टी आई के मुताबिक आरोपित ऐसे स्थानों की रैके करते थे जहांपर CCTV कैमरे और सिक्योर्टी गार्ड नहीं होते थे दिन में रैकी करने के बाद और रात को चोरी की वारदात को अंजाम दे कर फरार हो जाते थे लेकिन पुलिस ने एक जगल से ऐसे फुटेज भी निकाल लिये थे जिसमें चोरी होने के बाद वो कैमरे में कैद हो गए दो दिन पहले पुलिस को खबर बिली कि आरोपितों ने गौरी नगर में सस्ते दामों पर चोरी के सस्ते लैप्टॉप बेचने की फिराक में है वही पुलिस वालों ने घेराबंदी की और तीनों को पकड़ लिया लसूडिया पुलिस बदमासों से पूँचनाश कर रही है जो गुरुवार दो पार बिल्डर अनिल सिंग तोमर के घर में चोरी करने की नियत से घुसा और भारने के चकर में छट से कूद गया था इस गटा में उसका एक पैर भी तूट गया टियाई संतोस दूदी के मताबिक आरोपित का नाम सत्या है उसका एक साथ ही सूरज फरार हो गया है जैसे ही तोमर के मकान में दोनों घुसे तो रहवासियों ने शोर सरावा मचा दिया जल्दबाजी में चोरी की और पडोसी की छत से नीचे छलांग लगा दी सूरस तो फरार हो गया लेकिन सत्या का पैर तूट गया जिसके पास से चोरी का माल भी परामत हो गया है पुलिस अब उन से आनेवार दातों के संबंद में भी पूछताच कर रही है हजमें जले तहां पर रहता है यह इस्टेशन पर नहीं रहता है यह प्यर में काई से लग गई ते रहे हैं कहा से ताइक लीगशाता गर में अट है है को लटका साथ में यह लेकर आगे है क्या राम है जो लड़का बगा उसका सूरज का मिलागा वो तेरा घर का है इस साइड घर का है घर वाले का है तो ठीक